Hello friends, <clears throat> welcome to Angel Academy, a helping hand in English. Friends, class twelfth के सक्सेसफुली टू चैप्टर अपलोड किए जा चुके हैं। पहला the last the last lesson और दूसरा लॉस्ट स्प्रिंग। लॉस्ट स्प्रिंग का वीडियो दो मतलब उसका चैप्टर दो पार्ट में था तो पाँच वीडियो में अपलोड किया गया है। द लास्ट लेसन तीन वीडियो में अपलोड किया गया है, हालाँकि वो दो वीडियो में अपलोड किया जा सकता था, लेकिन मैंने सोचा कि लेंदी ना हो इसलिए उसे तीन वीडियो में अपलोड किया है। Deep water is also little bit little bit lengthy chapter, but it's okay, it will be completed. I will try my level best to be completed into two videos और three videos. Now deep water, deep water ये भी अपने आप में, जैसे लॉस्ट स्प्रिंग अपने आप में बहुत कुछ बयां कर रहा था, द लास्ट लेसन बहुत कुछ कह रहा था, deepwater भी वैसे ही कुछ कह रहा है। हालाँकि इसका जो आ, कहते हैं कि बेस मीनिंग है वही है, वाटर पानी, डीप गहरा, ठीक है, कोई इंडिकेशन नहीं है, लेकिन गहरा पानी, इससे अगर आप रिलेट करें तो जाहिर सी बात है कि कुछ ना कुछ इंसिडेंट, कोई ना कोई एक्सीडेंट ज़रूर है इसमें। तो आइए पहले विलियम डगलस को देखते हैं। अबाउट द ऑथर, 1898 टू 1980 इनका लाइफ स्पैन है। Was born in Maine, Minnesota. After graduating, मतलब कि वो मेन मिनेसोटा में पैदा हुए थे अठारह सौ अट्ठानवे में, उनका जो लाइफ जीवन काल चला था 1980 तक चला था। After graduating with a bachelor of arts, BA की डिग्री कंप्लीट करने के बाद in English and in economics, English और इकोनॉमिक्स में ग्रेजुएशन करने के बाद he spend two years of teaching high school in Yakima. उन्होंने दो साल टीचिंग की, किसमें? हाई स्कूल में, यकीमा में। हाई स्कूल एक स्कूल था, मतलब हाई स्कूल तक स्कूल था, उसमें उन्होंने दो साल टीचिंग की। However he got tired of this, और वो बोर हो गए इस काम से, and decided to pursue a legal career. और उन्होंने सोचा कि चलिए एडवोकेसी में काम, मतलब कि उसमें थोड़ा सा आजमाइश की जाए। He met Franklin D Roosevelt, वो फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट से मिले, ठीक है, at Yale and became an adviser, और वो उनके एडवाइजर और फ्रेंड बन गए टू द प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट थे। Douglas was a leading advocate. Douglas एक बहुत ही लीड करने वाले, बहुत ही अच्छे, मतलब उस समय के, अपने समय के लीड करने वाले एडवोकेट वकील थे। Of individual rights, individual rights आप कह सकते हैं, इंडिविजुअल मतलब एक व्यक्तिगत, तो यहाँ पे ह्यूमन के बारे में कहा गया, तो ह्यूमन राइट्स के बारे में वो बहुत ही लीड करने वाले एडवोकेट थे। ही रिटायर्ड इन 1975, 1975 में वो रिटायर हुए हैं, with a term lasting 36 years and remains the longest just serving, uh, serving justice in the history of the court.
कोर्ट के इतिहास में न्याय के न्याय न्यायालय में मतलब न्याय के मामले में अपनी सेवा देने में वो 36 साल से ज़्यादा उन्होंने अपनी सेवा दी और अपने आप में ये एक रिकॉर्ड है, हिस्ट्री है, जिसमें कि इतनी लंबी सेवा उन्होंने दी। The following excerpt is taken from O Man and Mountains by William O Douglas. William O Douglas ने एक बुक लिखी थी ऑफ मैन एंड माउंटेन्स, और उसमें से ही एक्सर्प्ट लिया गया है, हिस्सा लिया गया है, मैंने पहले ही बताया था। जैसे you know lost spring भी uh, अनीस जंग ने एक बुक लिखी थी और उसमें से लिया था, ठीक है। uh, तो उसी तरीके से इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें भी लाइक मैन एंड माउंटेन्स लिखा गया है और उसमें से एक्सर्प्ट लिया गया है। It reveals how as a young boy William Douglas nearly drowned in a swimming pool. मतलब ये बताता है कि किस तरीके से विलियम डगलस लगभग बचपन में डूबने के कगार पे थे स्विमिंग पूल में। In this essay he talks about his fear of water and thereafter. यहाँ पर वो आपको अपने डर के बारे में बताएँगे कि कैसे वो पानी से डरे और उसके बाद ही how he finally overcame it, और बाद में वो किस तरीके से इस पर विजय प्राप्त किया। Notice how the autobiographical part of the selection is used to support his discussion of fear. आप जरा ध्यान दीजिए कि किस तरीके से उनकी जो आत्मकथात्मक, ऑटोबायोग्राफिकल मतलब आत्मकथा, बायोग्राफी मतलब जीवनी, जीवनी जो दूसरों की लाइफ पे लिखी जाती है, ऑटोबायोग्राफिकल जो खुद के लाइफ पे लिखी जाती है। तो इन्होंने खुद के लाइफ में एक autobiograph autobiographical part of the selection जो उसमें उसमें से कुछ पॉइंट उन्होंने सेलेक्ट किए हैं, is used, इसमें यूज किया है to support his discussion of fear, कि किस तरीके से उसके बारे में जो डर के बारे में जो डिस्कशन है वो किस तरीके से उसको सपोर्ट करते हैं वो बताना चाह रहे हैं। आइए देखिए एक्सप्रेशंस हैं यहाँ पे कुछ। Notice this words and expression in the text, infer their meaning from the context, और उससे इसकी मीनिंग भी निकालनी है। देखिए पहला वर्ड है ट्रीचरस, दूसरा सबड्यूड माई प्राइड, तीसरा फ्लेल्ड एट द सरफेस, चौथा है fishing for landlocked salmon, next है misadventure, then bob to the surface like a cork, curtain of life fell, and the last one is back and forth across the pool. तो ये इसके फ्रेज हैं। आइए टेक्स्ट पे ध्यान देते हैं। It had happened when I was ten और इलेवन ईयर्स ओल्ड। बता रहे हैं कि ये तब हुआ था जब मैं लगभग दस या ग्यारह साल का था। I had decided to learn to swim, और वो बता रहे हैं कि मैंने डिसाइड किया था कि मैं स्विमिंग करना सीख सीखूंगा। तो there was a pool at the Y M C A in Yakima that offered exactly the opportunity. और एक पुल था वाई एम सी ए, ठीक है, वाई एम सी ए, ध्यान दीजिए कि Y M C A stands for Young Man Christianity, ठीक है ना, that association. तो ये एक एसोसिएशन था इनका बना हुआ, यंग मैन क्रिश्चियनिटी एसोसिएशन, ठीक है, कहाँ पर? इन यकीम, इन यकीमा, यकीमा में था। तो वहाँ पर एक पुल था और इनकी पुल कई शहरों में होते हैं, तो देख सकते हैं that offered exactly the opportunity. तो उसको देखने के बाद उनको लगा कि वाकई में एक अवसर है उनके लिए, जब वो उनके उसके बारे में जाना उन्होंने। The Yakima river was treacherous. Yakima नदी जो थी वो डरावनी थी, ध्यान दीजिए, यकीमा नदी जो थी वो डरावनी थी। Mother continually warned against it, और उनकी जो माँ थी वो अक्सर उनको याद दिलाया करती थी कि देखो यकीमा रिवर जो है वो बहुत ही ज़्यादा डरावनी है, तुम्हें नहीं जाना चाहिए। जैसे माँ बाप, जैसे माँ होती हैं, स्पेशली माँ होते हैं या बड़े भाई बहन होते हैं, वो डराते हैं ना बच्चों को कि हाँ बेटा वहाँ पे डरावना है, वहाँ पे नहीं जाना, वहाँ डूब जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लाइक that. तो उसी तरीके से, और अगर कोई एक आध इंसिडेंट हो गया है तो पूरे मोहल्ले या पूरे गांव भर में वही इंसिडेंट सुनाया जाएगा कि हाँ सुनो, देखो वो गया था वहाँ पे, उसकी टांग पकड़ किसी ने अंदर से खींच लिया था, उसमें कुछ है ऐसा, उसमें आदमी डूब जाते। तो such kind of you know incident, uh, use to be discussed in the family, ठीक है, आज भी डिस्कस होता है कि हाँ ऐसे ऐसे हुआ था, तो फिर आदमी थोड़ा सा डर जाता है कि नहीं यार। तो नदी के बारे में बताया गया कि वो ट्रीचरस था, और वाई एम सी ए जो है, जो पुल है वहाँ पे, उस ग्रुप का, उस एसोसिएशन का, उसके बारे में बताया जा रहा है कि देखो नदी अगर ट्रीचरस है तो जाहिर सी बात है पुल में भी कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। तो mother continually warn against it and kept fresh in my mind the details of each drowning in the river. देखिए आ गया ना बात कि वो बताती थी और हर व्यक्ति जो उसमें डूबा हुआ था उसकी डिटेल बताया करती थी, जो मैं अभी आपको बता रहा था कि फलाने का ढिकाने का लड़का था और वो गया था, देखो उसमें डूब गया था, तुम भी जाओगे तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा हो जाएगा। तो वो कहीं ना कहीं उस बच्चे के माइंड में, विलियम के माइंड में, उनकी मदर जो थी वो, वो फियर को जिंदा रखती थी कि हाँ देखो ऐसे गए थे, वो मर गए थे, तुम जाओगे तुम्हारे साथ भी कुछ ऐसा हो सकता है। So now but the Y M C A pool was safe. भाई बच्चे बच्चे होते हैं, आप उनको कितना भी कह लीजिए, करेंगे वही जो उनको करना है। तो उनके विलियम के दिमाग में भी यह था कि अच्छा, but the Y M C A pool was safe. ये बता रहे कि कुछ भी हो, मेरी माँ लाख कुछ कहती थी, लेकिन मुझे पता था कि वाई एम सी ए पूल जो था वो सेफ था। It was only two और three feet deep at the shallow end. सिर्फ दो या तीन फीट, मतलब कि अगर किनारे पे देखिए शैलो एंड पे, तो बहुत हल्का गहरा था, बहुत हल्का शैलो एंड था, मतलब किनारे पे बहुत ही शैलो, मतलब थोड़ा सा पानी, ठीक है ना, मतलब कि मुश्किल से घुटने का आधा हिस्सा उसमें डूबता था। And while it was nine feet deep at the other, और दूसरी तरफ जाइए तो नाइन फीट डीप मतलब गहरा था। The drop was gradual, मतलब कि इस किनारे आइए थोड़ा पानी, और आगे जाइए और गहरा पानी, उसके आगे जाइए और गहरा पानी, फिर कहाँ तो स्टार्टिंग में एक फीट भी ना हो, फिर तीन फीट हुआ, पाँच फीट हुआ, सात फीट हुआ, लास्ट में जाके अदर कोने पे अदर कॉर्नर पे नाइन फीट डीप हो गया। आप सोच करके देखिए, आदमी होता ही जनरली पाँच या छः फीट का मुश्किल से एवरेज एक माना जाता है कि पाँच से छः फीट का, वरना उससे छोटे भी होते और उससे बड़े भी होते, लेकिन नौ फीट का आदमी तो नहीं होता यार। लेकिन ये पुल कितना गहरा था? नाइन फीट डीप था दूसरे एंड पे। The drop was gradual. I got a pair of water wings. मुझे वाटर विंग्स भी मिले थे। वाटर विंग्स आप समझ सकते हैं कि हाथ में कुछ डाल करके या पैरों में कुछ डाल करके, या आप कह सकते हैं कि इसके कॉस्ट्यूम होते हैं स्विमिंग के। तो स्विमिंग करने के लिए कुछ कॉस्ट्यूम होते हैं तो वो पहन करके भी आदमी मतलब कि उसको वाटर विंग्स कहता है, तो उससे स्विमिंग सीखता है। तो उन्होंने वो वाटर विंग्स लिया था and went to the pool. I hated, मतलब कि अपनी तरफ से पूरी तैयारी करके गए थे यार कि ये डूबेंगे नहीं, अगर मान लीजिए तैरना नहीं आता तो कुछ ऐसा कॉस्ट्यूम वगैरह लेकर के चलो, कोई सिखाएगा, कुछ होगा तो उस तरीके से चला जाएगा। वो गए। अब ये बता रहे हैं कि आई हेटेड टू वॉक, मैं नफरत करता था किस चीज़ से? टू वॉक, टहलने से। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा ये हेल्दी नहीं थे, और भैया जो हेल्दी नहीं होता वो कहीं ना कहीं तो उसके दिमाग में रहता है कि यार मुझे लोग देखेंगे कहेंगे, और जो थोड़ा सा हेल्दी हो जाता है वो सलमान खान बन के घूमता है। बहुत ज़्यादा करेगा, किसी को देखेगा कपड़े उतार देगा, बनियान पे हो जाएगा कि हाँ भाई बॉडी देखो, कुछ उसके फ्रेंड्स वगैरह आ गए तो वो भी उतार देगा, कहेगा देखो मेरे सिक्स पैक बने हुए हैं, मेरे मसल्स देखो, बाइसेप्स देखो कितने अच्छे बने हुए हैं, तो लाइक that. लेकिन बेचारे जो, जो हैं ही सूकिया पहलवान, वो बेचारे क्या करेंगे, उनको तो कपड़े निकालने में बड़ी मुश्किल होगी। तो वही कह रहे हैं कि I hated to walk naked into it. भाई अंदर स्विमिंग करने जाएँगे या नहाने जाएँगे तो कपड़े पहन के तो नहाने जाएँगे नहीं, कपड़े तो उतारने पड़ेंगे, ठीक है। तो उन्होंने उनको कपड़े उतारने में बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, तो उनको बड़ी नफरत हो रही थी उस कपड़े उतार करके पुल में जाने में, and show my skinny legs, और अपने पतले पतले पैरों को दिखाने में। But I subdued my pride and did it. और कह रहे कि लेकिन फिर भी मैंने अपने जो आत्मसम्मान को, प्राइड को मतलब दबाया, एंड did it, और फिर मैं चला गया। भैया वाटर विंग्स जो भी, जो भी थे मेरे पास में, उसको मैंने पहना, कॉस्ट्यूम पहना और फिर मैं चला गया। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं है, सेल्फ रेस्पेक्ट की बात है, ठीक है, अब जो मेरा पैर रहेगा वही तो दिखाऊँगा मैं, मैं दूसरा कहाँ से लाऊँगा बड़े बड़े रिप रिपल्ड मसल्स के, तो चलो ठीक है, जो है उसी को लेके चलते हैं। फ्रॉम द बिगनिंग, शुरू में, however I had an aversion to the water. कह रहे कि शुरू में तो कहीं ना कहीं मैं एक डिसलाइक था मेरे मन में, एक डर था मेरे मन में कि हाँ यार I had an aversion to the water, कि पानी को लेकर के कहीं ना कहीं डर था मेरे अंदर। When I was in it, जब मैं उसमें था। कैसे? This started when I was three और फोर ईयर्स ओल्ड। ये तब उसके अंदर डर पैदा हुआ जब वो तीन या चार साल के थे। किसके अंदर? विलियम के अंदर। तीन या चार साल के जब वो थे तब वो डर पैदा हुआ। कैसे?
जब and father took me to the beach in California California एक शहर का नाम है, आप जानते हैं अमेरिका में बीच किनारा है, ठीक है? तो जब वो उसके पास ले गए थे, ठीक है ना? जब वो कह रहे हैं कि जब वो तीन साल, तीन या चार साल के थे तो कैलिफ़ोर्निया के बीच पे जब वो ले गए थे, किनारे ले गए थे, तब उनके अंदर वो डर आया था। आया कैसे था? I he and I stood together in the surf कह रहे वो और मैं, हम दोनों एक साथ खड़े थे और लहरें आ रही थी। सर्फ it means here लहरें waves you can say I hung on to him मैंने उनको ज़ोर से पकड़ लिया था। हंग मतलब चिपक जाना। ठीक है? मैं उन ज़ोर से उनके साथ चिपक गया था। Yet the waves knock me down लेकिन फिर भी येट मतलब फिर भी या अब तक। तो yet the waves knocked me down and swept over me फिर भी लहरों ने मुझे नीचे गिरा दिया और मेरे ऊपर से बह करके पानी चले गए। तो भाई एक बात बताइए, जब विलियम गिर ही गए और पानी भी उनके ऊपर से गिर गया और इतना भी नहीं था कि हाँ बीस पच्चीस साल के बहुत ही अच्छे खासे इंसान थे भैया, तीन चार साल के बच्चे थे वो। तो जब बच्चा गिर जाए और उसके ऊपर से पानी जाने लगे तो कितना डर जाता है। हमें खुद भी याद है, हमें अच्छे तरीके से पता है कि जब हम नहाया करते थे तालाब में या किसी you know pond या कुछ भी कह लीजिए तो या पानी की टंक वो चल, टंकी चलती थी या ट्यूबवेल चलती थी गाँव में तो उसमें ज़्यादा देर अगर कोई पकड़ के भी हमारा सर नीचे दबा देता था तो हम सांस नहीं ले पाते थे तो हम कितने बेचैन हो जाते थे। और तब भी हमारी उम्र तीन चार साल की नहीं, कम से कम आठ दस साल की थी। तब हम इतने ब्रीदलेस हो जाते थे। तीन चार साल का बच्चा तो उसकी क्या ही हालत होगी। तो वहाँ पे यही बात है कि and swept over me I was buried in water मैं पानी में ऐसा लगा कि मैं पानी में दफन कर दिया गया हूँ। माई ब्रेथ वॉज़ गॉन मेरी सांस एकदम ऐसा लगता था कि मैं सांस नहीं ले पाऊँगा, मेरी सांस खत्म हो गई है। I was frightened मैं बहुत ही डर गया था। फादर लाफ्ड हालाँकि पिताजी हंसे but there was terror in my heart at the overpowering force of the waves भाई देखिए, अब माँ बाप तो जानते हैं कि पानी चला जाएगा, बच्चा फिर से सांस लेने लगेगा, ठीक हो जाएगा, लेकिन बच्चा तो डर गया ना। अब दोबारा वो पानी के नीचे, अगर वो नीचे भी रखेंगे तो बच्चा चिल्लाएगा कि नहीं, नीचे नहीं जाना है मुझे मुझे ऊपर उठाओ, ठीक है? तो वही हालत थी। तो वो हंसे, लेकिन ऑथर बता रहे हैं यहाँ पे विलियम कि there was terror in my heart मेरे दिल में, मेरे मन में बहुत बड़ा डर था at the overpowering force of the waves जो पानी की लहरों का जो दबाव था ना, जो मेरे ऊपर आया तो उसका डर इतना था कि अगर कोई मुझे नीचे भी रखता, पानी में मेरे पैर भी पड़ते तो ऐसा लगता था कि यार वो डर मेरे अंदर आ जाएगा। My introduction to the YMCA swimming pool revived unpleasant memories and stirred childish fears. कह रहे कि my introduction to the YMCA swimming pool YMCA swimming pool में जो मेरा इंट्रोडक्शन हुआ जब मैं वहाँ गया रिवाइव्ड उसको देखते ही जीवित हो गई। रिवाइव्ड मतलब पुनर्जीवित हो गई अनप्लीजेंट मेमोरीज बहुत अच्छी जो मेमोरीज नहीं थी प्लीजेंट मतलब अच्छी मेमोरीज अनप्लीजेंट मतलब जो अच्छी नहीं थी, वैसी मेमोरीज रिवाइव्ड हो गई, मेरे दिमाग में आ गई एंड स्टर्ड चाइल्डिश फियर्स और मेरे अंदर की जो बचकाना डर था, उसको एकदम हिला के रख दिया। But in a little while लेकिन फिर भी थोड़े समय के बाद आई गैदर्ड कॉन्फिडेंस मैंने अपना आत्मविश्वास इकट्ठा किया। I paddled my with my new water wings मैंने अपने नए जो वाटर विंग्स पहने हुए थे पैरों में, उसको मैंने चलाना शुरू किया। वॉचिंग द अदर बॉयज़ दूसरे बच्चों को देखते हुए and trying to learn by aping them और मैंने आ, सीखना सीखने का प्रयास किया उनको कॉपी करते हुए। एपिंग देम एप मतलब होता है कॉपी करना तो उनको कॉपी करते हुए मैंने सीखने का प्रयास शुरू किया। I did this two or three times on different days मैंने दो से तीन बार मतलब ट्राई किया, ठीक है? दो से तीन बार अलग अलग तरीके से मैंने इसको अलग अलग दिनों में इसको ट्राई किया and was just beginning to feel at ease at ease का मतलब कंफर्टेबल और मैंने ये तुरंत ये महसूस करना कंफर्टेबल फील करना शुरू कर दिया इन the water पानी के अंदर। कि पहले जो डर था वो डर खत्म हो गया, दूसरे बच्चे जो उसमें स्विमिंग कर रहे थे, मैंने भी उनकी तरह स्विमिंग करना शुरू किया और दो तीन दिन के अंदर अलग अलग तरीके से मैंने प्रैक्टिस की और अब मैं अपने आप को कंफर्टेबल फील कर रहा था पानी के अंदर। When the misadventure happened जब वो मिस एडवेंचर आप कह सकते हैं कि एक दुर्घटना घटी। मिस एडवेंचर दुर्घटना घटी, एक इंसिडेंट हुआ। और वो इंसिडेंट क्या हुआ? देखिए। I went to the pool मैं पूल के पास गया when no when no one else was there जब कोई भी वहाँ पर नहीं था। The place was quiet शांत स्थान जो था बिल्कुल शांत था। मतलब कि ऑथर पहले पहुँच गए थे। The water was still और पानी बिल्कुल शांत था। यार, पानी बहता हुआ तो नदी का होगा। तालाब भी नहीं चल सकता क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं रुका हुआ पानी ही रहता है, ठहरा हुआ पानी रहता है। नदी का हो, समुद्र का हो, वो पानियाँ चलती हैं, बहता पानी होता है। या तालाब कहीं दूर कहीं जा रहा है, बहते बहते छोटी नदी है लाइक that stream हो, वो बहता पानी हो। लेकिन अब भाई बाथ टब का या फिर अगर आप देखें स्विमिंग पूल का पानी तो वो तो बहेगा नहीं, वो तो साइलेंट रहेगा, स्टिल रहेगा। अगर कोई उसमें कूदा, कोई छलांग लगाया तो उसमें हरकत होगी, otherwise it will be silent, it will be still. So definitely no one was there when he when the author reached there, the water was still and the tiled bottom was as white and clean as a bathtub. और कह रहे हैं कि पानी एकदम शांत था, साफ था, और नीचे जो टाइल्स लगे हुए थे उसमें स्विमिंग पूल में, वो स्विमिंग पूल के टाइल्स लगे हुए नीचे के जो टाइल्स लगे हुए थे, वो बिल्कुल इतने ही वाइट और साफ़ दिखाई दे रहे थे, सफ़ेद और साफ़ दिखाई दे रहे थे, जैसे कि हमें बाथ टब के टाइल्स दिखाई देते हैं। I was timid about going in alone मैं डर था, मेरे अंदर कायरता थी मतलब बहादुर नहीं था कॉन्फिडेंट नहीं था, मेरा कॉन्फिडेंस लो था, मैं डर रहा था उसके अंदर अकेले जाने में। So I sat on the side of the pool इसलिए मैं पूल के साइड पे जाके बैठ गया टू वेट फॉर अदर्स दूसरों का इंतज़ार करने के लिए। I had not been there long when in came a big bruiser of a boy कह रहे कि अभी मुझे ज़्यादा समय नहीं हुआ था वहाँ बैठे हुए। तभी एक बड़ा सा बहुत ही गठीला हुआ ब्रूजर ऑफ़ अ बॉय मतलब कि एक एग्ज़ाम्पल आप कह दीजिए स्पेसिमेन कह दीजिए, वो लड़का आया प्रोबेबली एटीन ईयर्स ओल्ड लगभग अट्ठारह साल का मतलब कि बिग ब्रूजर मतलब कि अच्छा खासा पहलवान टाइप में लड़का था, अट्ठारह साल का वो लड़का आया। He had thick hair on his chest मतलब घने घने बाल भी थे उसकी छाती पे। He was a beautiful physical specimen अगर आप उसको देखिए तो बहुत ही खूबसूरत और गठीला एकदम बढ़िया स्पेसिमेन आप कह सकते हैं, शारीरिक रूप से बहुत ही हर तरीके से अच्छा। विद लेग्स एंड आर्म्स उसके अगर बाजुओं को देखिए या उसके पैरों को देखिए that showed rippling muscles उसके हाथ और पैर में गठे हुए मतलब गठीले मसल्स थे। ही येल्ड हाई स्किनी और पतलू how would you like to be ducked कैसा रहेगा अगर तुम्हें इसके अंदर उछाल दिया जाए? आगे देखिए। With that he picked me up और ये कहते ही उसने मुझे ऊपर उछाल दिया and tossed me into the deep end और उसने मुझे ये कहते ही मुझे ऊपर उठाया और पानी में दूसरी तरफ़ उछाल दिया। ध्यान दीजिए, जिस तरफ़ गहरा नहीं था, अगर उस तरफ़ फेंका होता तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन उसने किस तरफ़ फेंका? दूसरी तरफ़, जहाँ पर नौ फीट गहरा था। I landed in a sitting position उछाल के तो उसने फेंक दिया लड़के ने। विलियम को, और विलियम बैठी हुई पोजीशन में ही वो नीचे गए, ठीक है? I landed swallowed water कुछ पानी भी पिया and went at once to the bottom और फिर तुरंत जो है मैं नीचे पहुँच गया। I was frightened कह रहे कि मैं डर गया था but not yet frightened out of my wits कह रहे लेकिन मैं इतना भी नहीं डरा था कि मेरी बुद्धि या मेरा दिमाग काम ना करे। ऑन the way कह रहे हैं कि रास्ते में, जब मैं रास्ते में मतलब सड़क पे चलने वाला रास्ता नहीं, पानी में जो उछाल के फेंक दिया था तो ऊपर से जो नीचे जा रहे थे on the way down I plan मैंने ये योजना बनाई when my feet hit the bottom जब मेरा पैर जो नीचे तल को जो टच करेगा बॉटम की लेयर को जब टच करेगा I would make a big jump तो मैं एक बहुत बड़ी उछाल मारूँगा कम टू द सरफेस और उछाल मारते ही मैं सतह पर आ जाऊँगा। लाई फ्लैट ऑन इट मैं बिल्कुल ऊपर तैरने लग जाऊँगा and paddle to the edge of the pool और पैर से पैडल करते हुए मैं उसके किनारे, किसके? पूल के किनारे चला जाऊँगा। तो ये तो प्लानिंग थी विलियम की, लेकिन क्या ये आसान होता है? कोई डूबता कोई डूबता हुआ इंसान हो, उसने कोई प्लान बनाया, उससे पूछो कि अगर बच गया हो तो किस तरीके से प्लान उसने एग्जीक्यूट किया हो। अक्सर लोग प्लान एग्जीक्यूट नहीं करते, मर जाते हैं डूब के। तो देखिए, इन्होंने भी जो प्लान बनाया था, क्या वो एग्जीक्यूट हो पाता है? आइए देखते हैं। It seemed a long way down ऐसा लगा कि नीचे का जो रास्ता था बहुत ही लंबा था। Those nine feet were more like ninety ध्यान दीजिए लाइन को। वो जो नौ फीट की दूरी थी, लग रही थी कि नब्बे फीट से भी ज़्यादा थी। And before I touched bottom my lungs were ready to burst देखिए कितनी ज़बरदस्त बात कह रहे हैं कि इससे पहले कि मैं बॉटम के मतलब टाइल्स को टच करूँ, मेरे फेफड़े उस कंडीशन में थे जैसे कि फटने वाले हों। But when my feet hit bottom लेकिन जब मेरे पैर ने नीचे के हिस्से को टच किया, नीचे के टाइल्स को टच किया I summoned all my strength मैंने अपनी सारी ताकत को सम्मन किया। सम्मन मतलब इकट्ठा किया, जैसे सम्मन भेजते ना उसको बुलाओ तो उसी तरीके से मैंने अपनी स्ट्रेंथ को सम्मन किया सम्मन किया, इकट्ठा किया and made what I thought और मैंने वो काम किया जो मैंने सोचा था। क्या? Was a great spring upwards की मैं उछाल मारूँगा ऊपर की तरफ़। आई इमेजिन मैंने सोचा I would bob bob means jump करना। कह रहे कि I imagine I would bob to the surface like a cork कि मैं उछाल उछाल मार करके, कूद करके सरफेस पे चला जाऊँगा, कैसे? लाइक अ कॉर्क एक कॉर्क की तरह सतह पर चला जाऊँगा। कॉर्क आप समझिए जो पेड़ की जो छाल होती है ना डियर तो उसको अगर पानी में फेंकिए तो बिल्कुल वो उसको कितना ही फेंकिए, पे, जो पेड़ से निकली हुई छाल होती है उसको कॉर्क बोलते हैं। अगर उसको फेंके तो ऊपर नदी में पानी के सरफेस पे वो तैरती ही है। तो उसी तरीके से उन्होंने बनाया कि मैं इमेजिन करूँगा, मैंने इमेजिन किया कि मैं उछाल मारूँगा और सरफेस पे जा करके उस कॉर्क की तरह तैरने लग जाऊँगा। Instead I came up slowly अब देखिए, कह रहे कि ऐसा मैंने सोचा तो था लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बल्कि क्या हुआ, मैं ऊपर बहुत धीरे धीरे आया। आई ओपेंड माई आईज मैंने अपनी आँखें खोली एंड सॉ नथिंग और मैंने कुछ भी नहीं देखा, कुछ भी दिखाई नहीं दिया। आइए नेक्स्ट देखते हैं।
बट वाटर चारों तरफ़ मुझे क्या दिखा? सिर्फ़ पानी सिर्फ़ पानी पानी और पानी। Water that had a dirty yellow tinge to it ऐसा लग रहा था जैसे आँखें बंद करते हैं, कहीं पे कोई पीला पीला सामान हो तो आँखें बंद करके नीचे देखिए तो नीचे पानी पीलापन में दिखाई देता है। तो बिल्कुल कह रहे हैं कि जब मैंने आँखें खोली तो मुझे पीलापन दिखाई दिया। आई ग्रू पैनिकी मैं डर गया। I reached up as if to grab a rope and my hand clutched out only at water कह रहे कि मैंने हाथ बढ़ाया आगे, कोई कुछ पीला पीला सा दिखा मुझे, जैसे मान लीजिए कोई सरकंडा हो या कुछ रस्सी हो उस तरीके का या कोई you can say कोई छड़ी हो तो पीला पीला दिखाई दिया तो उस, उसने सोचा, विलियम ने सो, विलियम सोचे कि शायद ये कुछ होगा, रस्सी वस्सी होगा, मैं इसको पकड़ लूँ। और उन्होंने पकड़ने की कोशिश की, लेकिन जब पकड़ने की कोशिश की तो उनके हाथ में hands clutched only at water कोई रस्सी नहीं आया, बल्कि वहाँ पर क्या आया, सिर्फ़ उनके हाथ में पानी आया और कुछ नहीं। I was suffocating कह रहे कि मैं बहुत घुटन महसूस कर रहा था। I tried to I tried to yell मैंने चिल्लाने की कोशिश की but no sound came out लेकिन कोई भी आवाज़ बाहर नहीं आई। Then my eyes and nose came out of the water कह रहे हैं कि फिर मेरी आँख और मेरी नाक बाहर आई बट not my mouth लेकिन मेरा मुँह बाहर नहीं आ पाया। आगे देखिए। I flailed at the surface of the water swallowed and choked कह रहे हैं कि I flailed at the surface of the water पानी के सतह पर मैं आया स्वैलोड पानी पिया एंड चॉक्ड और गला मेरा फिर से वही देखिए चॉक्ड मैंने आपको बताया था इमोशंस के वजह से मतलब वो the last lesson में बताया था मैंने आपको इमोशंस के वजह से लाइक आदमी बोल नहीं पाता है। It is very it become it becomes very difficult to speak तो यहाँ पर भी इमोशन की वजह से तो नहीं लिखनी है, पानी की वजह से उनका जो आवा गला है वो चौक कर गया है। I try to bring my legs up मैंने कोशिश की कि मैं अपने पैरों को ऊपर ले जाऊँ but they hung as dead weights paralysed and rigid कह रहे कि मैंने सोचा कि अपने पैरों को मैं ऊपर ले जाऊँ, लेकिन मेरे पैर ऐसे हो गए थे जैसे कि मृत हो गए हों, जैसे उनमें जान ना हो डेड वेट्स बहुत ज़्यादा वज़न उसकी, उसके ऊपर आ गया हो पैरालाइज्ड पैरालाइज्ड मतलब जैसे आप समझ सकते हैं कि हिंदी में कहते हैं लकवा मार देना, जैसे कोई मूवमेंट ना हो एंड रिजिड और बिल्कुल कठोर हो गया हो। A great force was pulling me एक बहुत बड़ी ताकत मुझे नीचे खींच रही थी अंडर I screamed मैं चिल्लाया but only the water heard me लेकिन सिर्फ़ पानी ने मुझे सुना। I had started on the long journey back to the bottom of the pool और मेरी फिर से एक लंबी जर्नी शुरू हो गई और वो लंबी जर्नी लंबी जर्नी कहाँ पर शुरू हो गई फिर से?
Back to the bottom of the pool फिर से पूल की सतह पे मतलब कि पहले तो उस लड़के ने मुझे मुझे ऊपर से उछाल के नीचे फेंका था, तब मैंने प्लानिंग की थी कि मैं जंप करूँगा, सरफेस पे आऊँगा और पैडलिंग करके मैं चला जाऊँगा। और फिर उसके बाद क्या हुआ, नीचे गया तो नीचे पहुँचने में लग रहा था कि नाइन फीट नाइन्टी फीट से ज़्यादा लग रहा था। किसी तरीके से पहुँचा और ऊपर उछाल मारने की कोशिश की और सोचा कि मैं जाऊँ, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। और ऊपर पहुँचा तो ऊपर पहुँचने के बाद मेरा मुँह नहीं बाहर आया, सिर्फ मेरी आँख और नाक बाहर आई और सिर्फ पानी अंदर गया मुँह में, ठीक है। मतलब चिल्लाने की भी कोशिश की, सब कुछ हुआ, पैर हिलाने की कोशिश की, ऐसा लगा कि बहुत ही ज़्यादा वजन बाँध दिया गया और पैरालाइज्ड हो गया, कठोर हो गया, पैर मेरे हिल ही नहीं रहे थे और ऐसा लग रहा था बहुत बड़ी ताकत। भैया नीचे गए, ऊपर आए, ऊपर कुछ पकड़ने की कोशिश की, सिर्फ पानी को पकड़ा पा, पकड़ पाए, वो, वो सोचे कोई रस्सी वस्सी पकड़ लूँ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। अब ये फिर से इनकी जर्नी नीचे जा करके नीचे जाना शुरू हो गया और कह रहे कि बहुत बड़ी पावर थी जो मुझे ऐसा लग रहा था खींच रही थी। मैं चिल्लाया लेकिन किसी ने मेरी आवाज़ नहीं सुनी, सिर्फ पानी ने सुना। और ऐसा लग रहा था कि फिर से मेरी जर्नी नीचे की तरफ, बॉटम ऑफ द पूल, फिर से मेरी जर्नी नीचे की तरफ शुरू हो गई। So it was the explanation of this first part dear, ठीक है। पार्ट तो क्या है, पूरा चैप्टर है, लेकिन मेरा पहला वीडियो का ये explanation था। आई होप कि आपको पसंद आया होगा और कभी कोई डूबा होगा तो इस explanation को सुन करके उसको महसूस भी होगा कि हाँ यार, अगर डूबते हैं तो ये सब होता है। जैसे आप ख्वाब देखते हैं, चलिए एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं और बता दूं, ख्वाब आप देखते हैं तो सपने में ऐसा लगता है कि आप दौड़ रहे हैं लेकिन दौड़ नहीं पाते, पैर आपके आगे बढ़ ही नहीं पाते, आप किसी को मार रहे हैं लेकिन आपका हाथ उठ नहीं पाता। तो उसी तरीके से जैसे सपने में होता है, क्योंकि सपने में आप बिस्तर पे होते हैं, कहीं ना कहीं फंसे होते हैं, कई लोग होते हैं साथ में सोए हुए, या अगर आप अकेले भी हैं तो जाहिर सी बात है कि चाहे आपका सिर सिर के तरफ आपके कुछ हो, जैसे बेड पे हो तो उसके आगे हाथ पैर नहीं जाता, सोए हैं तो हाथ पैर कहाँ ही चलेगा। तो उसी तरीके से लगता है कि यार हम करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। But at the same thing happen when you are drown, जब आप डूब रहे होते हैं तब भी ऐसी सब चीज़ें होती हैं। आप हाथ पैर चलाना चाहते हैं तो पानी में कहाँ हाथ पैर चलता है यार, बिल्कुल नहीं चलता। तो it was the explanation of the first video. आपको पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, ठीक है। शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा, बेल आइकन दबाएंगे तो नोटिफिकेशन अगले वीडियो का मिलेगा और चैप्टर समझ में आएगा डियर। और जिसने कई बार मेरे वीडियो देखा उनसे रिक्वेस्ट, हम्बल रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए डियर। अपना सपोर्ट दीजिए, अपना प्यार दीजिए, ताकि मैं मोटिवेशन मेरे अंदर हो और मैं next to next back to back आपको वीडियो बना करके देता जाऊं और ये कहीं ना कहीं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगी। See you very soon with the same topic to be continued in next video dear. Till then thank you and जय हिंद।